हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं Bihar Board द्वारा यानी कि B S E B Bihar board द्वारा ट्वेल्थ क्लास के लिए, ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, किस क्लास के लिए? ट्वेल्थ क्लास के लिए। यहाँ लिखा भी क्या गया है, लिखा भी गया है इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022, यानी कि आपके 12th board exam में, एग्जाम के लिए जो Bihar Board ने 2022 में मॉडल पेपर जारी किया है, ये 2022 देखना लिखा गया है, मॉडल सेट जो जारी किया है उसी के फिजिक्स पेपर आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा गया है फिजिक्स। तो फिजिक्स पेपर के हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का हम लोग सोल्यूशन करने वाले हैं। किसका सोल्यूशन करेंगे? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। और ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर लिखा गया है कुल प्रश्नों की संख्या। तो कुल प्रश्नों की संख्या कितनी लिखी गई है, लिखी गई है? तो यहाँ पर कुल प्रश्नों की संख्या है छियानवे। कितनी है? छियानवे। अब आपको यहाँ ध्यान क्या रखना है कि ये लिखा है सत्तर, ये सत्तर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जिसमें से आपको पैंतीस क्वेश्चन ही करने हैं। कितने करने हैं? पैंतीस। तो ध्यान देंगे, अगर आपसे पैंतीस से ज़्यादा क्वेश्चन भी बन रहे हों तो भी बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इस सत्तर में आप वही क्वेश्चन बनाएं जिसमें आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि ये सही ही है, वही पैंतीस क्वेश्चन बनाएं। नहीं तो मान लीजिए कि आप ऐसे करते हैं कि आप मान लीजिए कि आप सॉल्व कर दिए क्वेश्चन, इसमें से मान लेते हैं चालीस क्वेश्चन सॉल्व कर दिए। कितने क्वेश्चन सॉल्व कर दिए? चालीस। आप चलिए और ज़्यादा करते हैं, मान लेते हैं कि आप पचास क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, है ना। और अब यहाँ ध्यान देंगे कि यहाँ से मान लीजिए कि पैंतीस शुरू का क्वेश्चन और बाद में हो गया पंद्रह क्वेश्चन। अब यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है कि अगर इस पैंतीस में से मान लीजिए कि चौंतीस सही है और ये आपका पंद्रह के पंद्रह सही है, तो आप तो बोलेंगे कि क्वेश्चन कितना सॉल्व किए, तो फोर्टी नाइन क्वेश्चन आपका सही हो गया। बात तो सही है कि फोर्टी नाइन क्वेश्चन सही हो गया, लेकिन जो आपको नंबर मिलेगा ना वह इसी चौंतीस का मिलेगा। ये ध्यान रखना है। क्यों ऐसा होगा? तो ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो चेक होगा वह शुरू का ये पैंतीस क्वेश्चन ही चेक होगा, ध्यान रखना है, है ना। आप जो ये बाद में पंद्रह है आपका ये चेक नहीं होगा, शुरू का जो पैंतीस क्वेश्चन है वही चेक होगा। तो शुरू के पैंतीस क्वेश्चन में आप, आपका कितना क्वेश्चन सही है? ये चौंतीस ही सही है ना।
इसलिए आपको चौंतीस नंबर ही मिलेगा। तो क्यों नहीं ये पैंतीस क्वेश्चन और ये पंद्रह, पचास क्वेश्चन बनाने से अच्छा है कि हम पैंतीस ही क्वेश्चन बनाएं, लेकिन वही क्वेश्चन बनाएं जिसमें हम हंड्रेड परसेंट क्या हों, श्योर हों। ठीक है, तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा कि आपको पैंतीस क्वेश्चन ही बनाना चाहिए, क्योंकि आप कितना भी क्वेश्चन बना लीजिए शुरू का पैंतीस क्वेश्चन ही चेक होने वाला है। ठीक है ना। चलिए आप इस बात को समझ गए होंगे। अब मैं क्या करता हूँ, ये आहिस्ता आहिस्ता करके ये जो इंस्ट्रक्शन है इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ और आप इसको अपने से चाहे तो पढ़ सकते हैं इसको पॉज करके। और हम लोग चलते हैं इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर। और ये रहा पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कहता है, तो क्वेश्चन है कि पृष्ठीय आवेश घनत्व का एसआई मात्रक होता है। तो ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, पृष्ठीय आवेश घनत्व का जो एसआई मात्रक होता है वह होता है कूलम प्रति मीटर स्क्वायर। कूलम प्रति मीटर स्क्वायर ये आप जानते हैं, कूलम प्रति मीटर स्क्वायर ये आप जानते हैं। इसी को तो हम लिखते हैं कूलम्ब बटा और ये मीटर स्क्वायर, प्रति का मतलब क्या होता है बटा, तो कूलम्ब बटा क्या हो जाएगा मीटर स्क्वायर। अब देखेंगे तो इसमें से कहीं नहीं है, तो इसको हम लोग ये भी तो लिख सकते हैं कि कूलम्ब गुणे एक बटा मीटर का स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं। अब बताइए कि ऑप्शन कौन सा होगा, तो अब अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन आपका हो जाएगा ये डी ऑप्शन, सही है ना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि एप्सिलॉन नॉट का मान होता है, एप्सिलॉन नॉट का मान कितना होता है, तो ये होता है eight point eight five four, eight point eight five four. तो आपको तो ये एट पॉइंट एट फाइव मिल गया, देख रहे हैं कि ये सब में है, है ना, चारों जगह है। अब यहाँ पर क्या ध्यान रखना है कि टेन का पावर कितना, इसका मात्रक भी देखिए सब में लिखा है फैराड प्रति मीटर, ये भी सही लिखा है। अब क्या करना है हम लोग को, अब देखना है फैराड प्रति मीटर भी है, टेन का पावर कितना होता है, तो ये होता है टेन का पावर माइनस ट्वेल्व, कितना माइनस ट्वेल्व। तो ऑप्शन कौन सा होगा, ये ये हो जाएगा ऑप्शन ए ऑप्शन। ठीक है, चलिए अब आते हैं question number three. Question number three में क्या कह रहा है कि क्यू आवेश से, यानी कि आवेश क्यू से आर दूरी पर विद्युतीय तीव्रता के मान के लिए निम्नलिखित में कौन सही है। विद्युतीय तीव्रता का मतलब क्या हुआ, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर, तो फॉर्मूला होता है ई बराबर one by four pi epsilon naught Q by R square, और यहाँ से जो ऑप्शन होगा वह होगा ये बी ऑप्शन। ठीक है ना। ध्यान रखिए स्टूडेंट्स, यहीं पर अगर यहाँ पर अगर ये आर स्क्वायर है ना और केवल आर कर दिया जाए तो ये हो जाता है विभव का, विद्युत विभव का, यानी कि कौन सा ऑप्शन, ये ये विद्युत विभव होता तो ये ए होता, लेकिन यहाँ पर क्या पूछा गया है, विद्युतीय तीव्रता, विद्युतीय तीव्रता, इसलिए ऑप्शन कौन सा होगा, ये बी ऑप्शन होगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर।
क्वेश्चन फोर में क्या कर रहा है, किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर यदि प्लस क्यू आवेश रख रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाला विद्युत फ्लक्स के लिए निम्नलिखित में कौन सही है, ठीक है ना। तो ध्यान देंगे, ये गॉस के प्रमेय से ही कुल विद्युत फ्लक्स का मान कितना होता है, तो पृष्ठ के अंदर जितना आवेश होता है उतना का वन बाई एप्सिलॉन नॉट गुना ये, तो आवेश तो क्यू है प्लस क्यू, इसलिए क्या हो जाएगा क्यू में वन बाई एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, और इस तरीके से ऑप्शन क्या हो जाएगा ये बी ऑप्शन। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर ये five, five number question, five number question क्या कहता है, कह रहा है कि विद्युत वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव का व्यंजक। तो ध्यान देंगे विद्युत विभव निरक्षीय स्थिति में कितना होता है, तो ये जीरो होता है, ये आपको याद रखना चाहिए, इसलिए ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक ना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। सिक्स में क्या कह रहा है, तो सिक्स में कह रहा है आवेशित संधारित्र पर संग्राहक पट्टिका और संघनक पट्टिका। तो ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, संग्राहक पट्टिका और संघनक पट्टिका किसको कहते हैं, तो जो आप प्लेट बनाते हैं ना, प्लेट बनाते हैं, एक पर आता है प्लस चार्ज और दूसरा पर आता है उतना ही माइनस चार्ज, तो इसी को हम लोग बोलते हैं, एक को बोलते हैं संग्राहक पट्टिका और दूसरे को बोलते हैं संघनक पट्टिका। ये जो संधारित्र बनाते हैं आपको याद होगा। तो अब बताइए दोनों पर क्या होता है, चार्ज का मान समान होता है, जितना इस पर प्लस होता है उतना ही इस पर माइनस होता है, तो दोनों का यहाँ पर बोल रहे हैं ना आवेशों का योग, तो जितना प्लस उतना ही माइनस, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, इसलिए ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये सिक्स का ई ऑप्शन हो जाएगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर सेवन, आवेश का बीमा होता है, ये तो सबको याद होगा ए टी, इसलिए ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये ए। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर एट। एट में कह रहा है कि निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक वोल्ट बटा मीटर होता है, तो ये किसका होता है, क्योंकि हम लोग फॉर्मूला जानते हैं ई बराबर we by are, formula जानते हैं ना, वी का मतलब वोल्ट विभव और आर माने दूरी माने मीटर, तो वोल्ट बटा मीटर किसका हो जाएगा ये ई, और ई क्या है विद्युत क्षेत्र है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ से ये डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं nine number question. Nine number question क्या कह रहा है, आपेक्षिक परावैद्युतता का मात्रक है। ध्यान देखिए स्टूडेंट्स, आपेक्षिक परावैद्युत परावैद्युतता का मात्रक क्या होता है, तो हम लोग एक फार्मूला पढ़े हैं कि epsilon equal to epsilon naught into epsilon R, जानते हैं ऐसा। अब ये एप्सिलॉन आर, एप्सिलॉन आर को हम लोग के भी लिखते हैं, इक्वल टू क्या हो जाएगा एप्सिलॉन बाई एप्सिलॉन नॉट, ऐसे हो जाएगा। अब ये बताइए कि ये भी विद्युतशीलता ये भी विद्युतशीलता, दोनों के दोनों एक ही राशि है ना, तो दोनों के दोनों कट जाएगा तो क्या आएगा, कट जाएगा, क्यों क्या कट जाएगा, मात्रक दोनों का, इसका मात्रक और इसका मात्रक, दोनों के दोनों विद्युतशीलता ही है, तो दोनों का मात्रक क्या होगा, एक ही जैसा होगा, तो कट के क्या आता है, खत्म हो जाता है, कुछ नहीं आता है, मात्रक कुछ बचता ही नहीं है, इसलिए यह क्या होता है, मात्रकहीन होता है। आपेक्षिक परावैद्युतता क्या होता है, ये मात्रकहीन होता है, परावैद्युतता विद्युतशीलता ये मात्रकहीन होता है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, जब मात्रकहीन है तो इसमें से कोई नहीं, मात्रक कुछ होगा नहीं, होगा ही नहीं। चलिए अब आते हैं दस नंबर। दस नंबर में क्या कह रहा है, दो समान धारिता सी वाले संधारित्र को समांतर क्रम में जोड़ने पर, तो जब दो संधारित्र को समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो C one plus C two जोड़ते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या कह रहा है, समान धारिता सी, सी वन और सी टू का मान क्या है, सी ही है, तो सी प्लस सी हो जाएगा, अर्थात कितना, ये टू सी हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ये दस का ए ऑप्शन। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर ये देखिए, म्यू अपवर्तनांक तथा ए प्रिज्म कोण वाले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण, क्या कह रहा है, न्यूनतम विचलन कोण, और न्यूनतम विचलन कोण को हम लोग लेमडा एम से डिनोट करते हैं, और इसका फॉर्मूला क्या होता है ये आपको याद रखना चाहिए, mu minus one into A, क्या होता है, mu minus one into A, और जो ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ये बी ऑप्शन। ठीक है, चलिए अब आते हैं बारह नंबर। बारह नंबर में क्या कह रहा है, सूर्य के प्रकाश का वर्णक्रम होता है, क्या होता है ये, तो ये सतत होता है, सतत होता है। आगे बढ़ते हैं, अब कह रहा है कि सामान्य समायोजन के लिए खगोलीय दूरदर्शक की आवर्धन क्षमता, तो खगोलीय दूरदर्शक की जो आवर्धन क्षमता होती है वो होती है F O by F E. क्या होती है, F O by F E. ये तो इसमें ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, देखिए माइनस में होता है, है ना, माइनस में F O by F E, तो ये ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चौदह, फोर्टीन नंबर कह रहा निम्नलिखित में किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तो ये अब तो टेंथ क्लास से, टेंथ क्लास से ही पढ़ते आए हैं कि हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ये डी ऑप्शन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, फ्रिंज की चौड़ाई, फ्रिंज की चौड़ाई के लिए, फ्रिंज की चौड़ाई के लिए कौन सा सूत्र सही है। तो फ्रिंज की चौड़ाई का फॉर्मूला क्या होता है, डी लेमडा बटा स्मॉल डी होता है। तो ऑप्शन कौन सा होगा, यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा ये ए ऑप्शन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह में क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर है, तो ध्यान रखिए फ्रेंड्स, एक प्रकाश वर्ष बराबर है कितना के, तो देखिए सब में आप देखेंगे ना तो चारों के चारों ऑप्शन में Nine point four six, nine point four six, nine point four six, nine point four six, ये सही है। अब ध्यान क्या रखना है, इसमें जो होता है वो होता है दस का पावर पंद्रह मीटर। तो ऑप्शन कौन सा होगा, ये ये हो जाएगा ऑप्शन ए, सही है ना। तो सोलह का ऑप्शन ए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह में क्या कह रहा है, तो सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन लेंस मेकर सूत्र है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए स्टूडेंट्स, और ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इसका डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वह ऑप्शन हो जाएगा ये ए ऑप्शन। क्या है, one by F equal to mu two by mu one minus one into one by R one minus one by R two. तो सत्रह का ए ऑप्शन। अब आते हैं नेक्स्ट अठारह नंबर क्वेश्चन। ये कह रहा है निम्नलिखित में पानी के अपवर्तनांक के लिए कौन सही है। तो पानी का अपवर्तनांक कितना होता है, four by three, four by three, और जब आप भाग देंगे तो कितना आएगा, ये आएगा वन पॉइंट थ्री थ्री। क्या आएगा, तो ये आएगा वन पॉइंट थ्री थ्री, यानी कि ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ये डी ऑप्शन, अठारह का ऑप्शन डी। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्या कह रहा है, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है, ये तो सबको याद होता है, कितना, पच्चीस सेंटीमीटर। कितना हो जाएगा, पच्चीस सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं, आते हैं क्वेश्चन नंबर ये बीस। निम्नलिखित में कौन कुशी का समीकरण है। ध्यान देखिए स्टूडेंट्स, आप थोड़ा सा इसका इंग्लिश पढ़िए, जब इंग्लिश पढ़ेंगे तो ध्यान देखिए क्या लिखा है, इसी को हो सकता है पढ़े थे कोचिस इक्वेशन, कोची का समीकरण है ना, और यहाँ पर क्या लिख दिया कुशी, तो कुशी से कहीं कंफ्यूज हो रहे होंगे, तब कंफ्यूज मत होइए, ये कोची का ही समीकरण पूछ रहा है, और इसका जो ऑप्शन होगा यानी कि बीस का वो हो जाएगा सी ऑप्शन, और ये है mu equal to A plus B by lambda का स्क्वायर। इसके बाद देखिए, और ये है इक्कीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता यानी कि आई और प्रकाश के तरंग दैर्ध्य यानी कि लेमडा के लिए कौन सा संबंध सही है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, यहाँ पर ध्यान क्या रखना है कि जो प्रकीर्णित प्रकाश की जो तीव्रता होती है वह प्रकाश के तरंग दैर्ध्य के चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी कि आई जो होगा वह व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो व्युत्क्रमानुपाती का मतलब क्या होता है, एक बाटा के नीचे, और क्या बोले हैं, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य का चतुर्थ घात यानी चौथा घात, तो लेमडा बाटा कितना, चार, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा डी ऑप्शन, इक्कीस का ऑप्शन डी। अब आइए बाईस में, ये देखिए क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में कौन प्रकाश के लिए माध्यम के बदलने से नहीं बदलता है, माध्यम के बदलने से नहीं बदलता है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा, तो इसमें हो जाएगा ये आवृत्ति यानी कि बाईस का ऑप्शन ए हो जाएगा।
अब आते हैं तेईस नंबर। तेईस नंबर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन संबंध सही है, यानी कि कलांतर और पथांतर में संबंध पूछ रहा है। कलांतर और पथांतर में संबंध, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, कलांतर equal to two pi by lambda into पथांतर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। चौबीस में क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन विनाशी व्यतिकरण के लिए सही है। विनाशी व्यतिकरण, तो विनाशी व्यतिकरण के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है two n plus one, two n plus one into pi, है ना। व्यतिकरण दो प्रकार का होता है, एक के लिए क्या होता है two n plus one pi और दूसरे के लिए होता है टू एन पाई। तो यहाँ पर हमसे क्या पूछा जा रहा है, विनाशी व्यतिकरण, तो विनाशी व्यतिकरण के लिए क्या होता है, तो two n plus one pi होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ, और ये कह रहा है निम्नलिखित में कौन प्रकाश के रंग के लिए मुख्य कारण है, है ना। प्रकाश के रंग के लिए मुख्य कारण कौन सा है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा राइट ऑप्शन वो हो जाएगा ए ऑप्शन, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह हो गया छब्बीस नंबर क्वेश्चन, कहता है निम्नलिखित में कौन आवेश रहित है, इसमें से कौन आवेश रहित है, यानी कि किस पर आवेश नहीं होता है। तो इसमें जो राइट ऑप्शन हो जाए हो जाएगा वो हो जाएगा फोटोन। फोटोन कण आवेश रहित होता है, रहित होता है, इस पर कोई आवेश नहीं रहता है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर छब्बीस। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में किसे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मापा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में किसे मापा जाता है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ऊर्जा को मापा जाता है, और ये हो गया option option D. Next question तो बढ़ते हैं, और ये हो गया अट्ठाईस। और ध्यान देखिए स्टूडेंट्स, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये बहुत बार रिपीट करता है और आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा। कह रहा है कि फोटोन की ऊर्जा के लिए सही है, यानी कि फोटोन की ऊर्जा कितनी होती है, तो ये होती है एच सी बाई लेमडा, यानी कि ऑप्शन बी। और अब आते हैं तरंग संख्या। तो तरंग संख्या के लिए ध्यान देंगे, हम लोग जानते हैं क्या कैसे तरंग संख्या तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रम को ही बोलते हैं, यानी कि वन बाई लेमडा को। तो ये हो गया, ठीक है। इसी को हम लोग ऐसे भी सूचित करते हैं, न्यू बार से भी लिखते हैं, आपको ये याद होना चाहिए। तो nu bar equal to one by lambda हो जाएगा ऐसे, सही है ना। तो जो उनतीस का ऑप्शन होगा वह उनतीस का राइट ऑप्शन ई होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तीस। तीस में क्या कह रहा है, तीस में कह रहा है निम्नलिखित में कौन संबंध नाभिक की त्रिज्या के लिए सही है, नाभिक की त्रिज्या के लिए। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा A option, R equal to R naught A का पावर वन बाई थ्री।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस, और ये क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन संबंध सही है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन यू इक्वल टू, तो <clears throat> यानी one unit unit equal to यहाँ पर क्या हो जाएगा एक इकतीस का, तो इकतीस का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा, देखिए सब में अगर आप देखेंगे ना तो ये one point six six zero five चारों के चारों में है, है ऐसा, लेकिन जो राइट ऑप्शन होगा वह किसे देखना है, टेन के पावर, तो टेन का जो पावर होना चाहिए वह ट्वेंटी सेवन होना चाहिए माइनस में। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्टी वन का डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, और ये है निम्नलिखित में निम्नलिखित में, में कौन औसत आयु के लिए सही है। औसत आयु यानी कि एवरेज लाइफ, तो एवरेज लाइफ के लिए कौन सही हो जाएगा यहाँ से, तो यहाँ से जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ये C, T naught equal to one by lambda. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, तैंतीस ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए अच्छा हो जाता है क्योंकि आप जब पढ़े होंगे तो हो सकता है यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस के बारे में पढ़े होंगे, है ना, बानवे दो सौ पैंतीस। अब बताइए, लेकिन यहाँ पर क्या दिया दो सौ अड़तीस, तो उसे कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग समझ लेंगे। फिर भी यहाँ पर कह रहा है कि यूरेनियम बानवे दो सौ अड़तीस, तो ये दो सौ अड़तीस किसको बता रहा है, तो ये ए का वैल्यू है दो सौ अड़तीस यानी कि द्रव्यमान संख्या, और बानवे किसका है, परमाणु संख्या यानी कि जेड का बानवे हो जाएगा। हम लोग जानते हैं द्रव्यमान संख्या बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या, और जेड बराबर पी, जितना प्रोटॉन होता है उतना परमाणु संख्या भी होता है, यानी कि ए बराबर जेड प्लस एन हो जाएगा। तो एन बराबर क्या आएगा, ए माइनस जेड हो जाएगा, इधर आके घट जाएगा। तो ए में से जेड को घटा दीजिए, अर्थात कि दो सौ अड़तीस में से बानवे घटा दीजिए। तो जब दो सौ अड़तीस में से बानवे घटाएंगे तो यहाँ देख लीजिए दो सौ अड़तीस में से बानवे घटाइए कितना, ये जगह छः, ये चार और ये एक, कितना गया एक सौ छियालीस। तो जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ये सी ऑप्शन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर। चौंतीस में क्या कह रहा है, निम्न में कौन सही है। देखिए चार ही है ना, तो चार का चार तो दाशमिक में है, हमको बताना है बाइनरी में क्या होगा। तो चार के लिए क्या लिख सकते हैं, इसके लिए लिख सकते हैं दो का पावर दो लिख सकते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये दो का पावर कहाँ तक जाना चाहिए, जीरो तक। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं दो का पावर दो, अच्छा इसमें वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब दो का पावर एक, प्लस दो का पावर जीरो, ये भी लिखना पड़ेगा क्योंकि जीरो तक चाहिए पावर। लेकिन हमको अब ध्यान दीजिए, ये वाला जो टर्म है वो तो चाहिए नहीं, नहीं चाहिए ना, तो हम क्या करेंगे, इसमें जीरो से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इसमें भी जीरो से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो क्या आ गया, यहाँ से वन, यहाँ से जीरो और यहाँ से भी जीरो, तो क्या आ गया वन जीरो जीरो, यानी कि क्या आ गया हंड्रेड। और इस तरीके से जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ये ए ऑप्शन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये हो गया थर्टी फाइव। थर्टी फाइव में क्या कह रहा है, द्विआधारी योग वन प्लस वन के बराबर होता है। तो वन प्लस वन क्या होता है, ये वन जीरो हो जाएगा। वन प्लस वन क्या होगा, वन जीरो, और इस तरीके से जो ऑप्शन आएगा वह सी ऑप्शन आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में कह रहा है कि और गेट के लिए बुलियन व्यंजक है। तो और गेट के लिए बुलियन व्यंजक जो होता है, हम लोग पहले से पढ़े A plus B, A plus B equal to Y, लेकिन यहाँ पर वाई नहीं दे रहा है, यहाँ पर क्या दे रहा है, सी दे रहा है, इसलिए राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये डी हो जाएगा। तो छत्तीस का ऑप्शन डी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में क्या कह रहा है, सैंतीस में कह रहा है कि चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक होता है। यहाँ देख रहे हैं कि क्या है, जूल और टेस्ला में है, जूल और टेस्ला में है। तो सैंतीस का जो ऑप्शन हो जाएगा, हम लोग जानते हैं क्या हो जाएगा कि चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक होता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, जूल प्रति टेस्ला, और इसलिए जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ये ए। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस, चुंबकशीलता होता है, यानी कि चुंबकशीलता बराबर क्या है, तो चुंबकशीलता को तो म्यू से सूचित करते हैं, तो म्यू इक्वल टू क्या आएगा, तो म्यू इक्वल टू फॉर्मूला होता है बी बाई एच, और इसलिए ऑप्शन हो जाएगा ए। इसके बाद देखिए थर्टी नाइन नंबर क्या कह रहा है, नमन कोण लेमडा, नमन कोण लेमडा के लिए कौन सही है, यानी कि लेमडा से रिलेट करके कौन सा फॉर्मूला होता है नमन कोण के लिए, तो नमन के नमन कोण के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है ये tan lambda equal to B V by B H, यानी we for vertical और एच फॉर हॉरिजॉन्टल बता रहा है, तो जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो गया ए ऑप्शन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस, कह रहा है पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है, तो नमन कोण का मान कितना होता है, ये होता है नब्बे डिग्री, और ऑप्शन हो जाएगा सी। इसके बाद आते हैं इकतालीस नंबर क्वेश्चन, और ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। क्या कह रहा है कि ज्यामितीय लंबाई और चुंबकीय लंबाई में संबंध होता है, ज्यामितीय लंबाई और चुंबकीय लंबाई में संबंध होता है। तो ध्यान दीजिए, जो ज्यामितीय लंबाई पर समझिए पहले कहते किसको हैं, तो मान लेते हैं कि अगर ये कोई चुंबक हो गया इसमें दो ध्रुव हो गया, यहाँ से लेकर के यहाँ तक हो गया ना। अब कलर चेंज कर देते हैं। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, एक सिरा से दूसरे सिरे तक है ना, जो आपको ये दूरी दिख रहा है ना, इसको हम बोलते हैं ज्यामितीय लंबाई, यानी कि एल जी। क्या बोलेंगे, एल जी, ठीक है। और, और यहाँ से देखिए, ये यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, दोनों ध्रुव का बीच का जो दूरी है ना, वो होता है चुंबकीय लंबाई, यानी कि एल एम। क्या होता है, एल एम, ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं कि एल एम कम है और एल जी क्या है, ज़्यादा है। एल एम कम है, एल जी क्या है, ज़्यादा है। तो जब हम एल एम से में एल जी से भाग देंगे, है ना, एल एम में एल जी से भाग देंगे तो ऊपर कम आएगा और नीचे ज़्यादा आएगा, आएगा ना। तो इसमें देख रहे हैं कि यहाँ पर ये क्या है, ये कह रहा है बराबर है, तो, तो पहले ही छट गया, गलत हो गया। और ये कह रहा है कि दोगुना का अंतर है, तो यहाँ पर दोगुना का अंतर मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, थोड़ा सा का अंतर मिल रहा है, तो ये भी खत्म हो गया। तो न तो सी होगा और न ही डी होगा, अब या तो ए या तो बी। तो अभी क्या देखें, एल एम कम है, एल जी ज़्यादा है, तो इस इसमें देख रहे हैं पाँच बटा छः, ये भी पाँच बटा छः, तो पाँच या छः ना आएगा, तो एल एम का मान पाँच आएगा और एल जी का मान छः, ऐसे आ जाएगा। तो अब बताइए एल जी जाके जब गुणा करेगा तो एल एम बराबर क्या आएगा, पाँच बटा छः एल जी जाके इधर गुणा करेगा, पाँच बटा छः एल जी आएगा। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा ये इकतालीस का ए ऑप्शन हो जाएगा, हो जाएगा ऐसे, ऑप्शन क्या हो जाएगा ए। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में क्या कह रहा है, निर्वात की चुंबकशीलता होती है, तो ये तो आपको याद ही रखना पड़ेगा, क्योंकि निर्वात की चुंबकशीलता म्यू नॉट बराबर क्या हो जाएगा, फोर पाई इंटू टेन का पावर माइनस सेवन। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये ए ऑप्शन, बयालीस का ऑप्शन ए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निर्वात में चुंबकीय प्रवृत्ति। तो निर्वात में चुंबकीय प्रवृत्ति कितनी होती है, तो ये होती है जीरो। कितनी होती है, जीरो। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंग का चाल होता है। तो निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंग का जो चाल होता है वह होता है ये सी बराबर one by root under mu naught into epsilon naught, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, कह रहा है कि एक्स किरणों के तरंग दैर्ध्य का मान होता है। तो एक्स किरणों के तरंग दैर्ध्य का जो मान होता है वह लगभग दस के पावर माइनस सेवन मीटर होता है, दस के पावर माइनस सेवन मीटर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ये ए ऑप्शन।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में क्या कर रहा है, विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा होती है, ये कैसी होती है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा ई गुणे बी के समानांतर होती है, यानी कि छियालीस का ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, ये हो जाएगा डी। ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, ये जो लिखा है ना ये ये एक्स नहीं है, ये गुणा का साइन दिया है ना, ये गुणा का चिन्ह है, ठीक है। चलिए अब आते हैं सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, क्या कह रहा है, किसी इलेक्ट्रॉन के आवेश का मान, ये तो सबको पता होता है, one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम, यानी कि ऑप्शन बी, सैंतालीस का ऑप्शन बी हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में क्या कर रहा है, प्लांक नियतांक की बीमा होती है, प्लांक नियतांक बोले तो एच की बीमा होती है, तो ये हो जाएगा M L square T minus one, यानी कि अड़तालीस का ऑप्शन ए। अब आते हैं उनचास में। उनचास में क्या कर रहा है, निम्नलिखित में कौन सही है, देखिए तो निम्नलिखित में कौन सही है, तो ध्यान दीजिए one electron volt equal to कितना है, तो ध्यान दीजिए एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है ना। इसी में कूलम के जगह क्या कर देंगे, जूल कर देंगे ना, तो ये आता है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देख लीजिए ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन हो जाएगा ये ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ आते हैं क्वेश्चन पचास। पचास में क्वेश्चन कह रहा है कि रेडियोधर्मी क्षय के लिए व्यंजक है, तो जो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा A option N equal to N naught E का पावर माइनस लेमडा टी, पचास का ऑप्शन ए। अब आइए क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में क्या कह रहा है, बावन में कह रहा है कि निम्नलिखित में अल्फा कण के लिए कौन सही है, तो अल्फा कण हम लोग कहते किसको हैं, अल्फा कण किसको कहते हैं, तो अल्फा कण कहते हैं हम लोग हीलियम को। और हीलियम की परमाणु संख्या कितनी होती है, दो, द्रव्यमान संख्या चार, है ना। अब बताइए तो क्लियर हो गया कि परमाणु संख्या कितना दो, तो प्रोटॉन भी कितना होगा दो, तो यहाँ से ये तो खत्म हो गया दोनों ए या सी। तो अब क्या होगा, अब बी और डी में से अब देखना है, बात आता है न्यूट्रॉन पर, तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु संख्या घटा देते हैं तो आ जाता है न्यूट्रॉन की संख्या, तो चार में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा दो, तो यही ना हो रहा है दो, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा इक्यावन का बी ऑप्शन। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर बावन, इसमें कह रहा है संभव कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होता है, तो कोणीय संवेग कितना होता है, तो ये होता है एच बाई टू पाई का पूर्णांक गुणज, एच बाई टू पाई का पूर्णांक गुणज, और पूर्णांक को सूचित करते हैं एन से, तो N H by two pi, तो जो ऑप्शन आएगा वह कौन सा हो जाएगा, ये बावन का ए ऑप्शन, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन। ये तिरपन तो आपको याद होना चाहिए क्योंकि कह रहा है कैथोड किरणें समूह है, किसकी समूह है, है ना, तो ये है इलेक्ट्रॉनों की समूह है।
इलेक्ट्रॉनों के समूह है। किसके समूह है? तो ऋणात्मक गतिशील आवेशों की, यानी कि ऋणात्मक आवेश का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनों की समूह है। तो तिरपन का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन। अब आइए चौवन में क्या कह रहा है कि परमाणु में अवस्थित मूल कण है, तो परमाणु में कौन कौन से मूल कण होते हैं? तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अगर आप देखेंगे तो इसमें से कहीं नहीं दिख रहा है, लेकिन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को हम लोग एक साथ कहते हैं न्यूक्लियॉन्स। क्या कहते हैं? न्यूक्लियॉन्स। तो इलेक्ट्रॉन और ये हो गया न्यूक्लियॉन्स, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा ये डी ऑप्शन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन कर्कहाक के प्रथम नियम से संरक्षित है? ध्यान देंगे, किर्कहॉक, क्या लिखा है? किर्कहॉक। अगर आपको दिक्कत हो रहा है पढ़ने में तो आप इसको पढ़िए। यहाँ देखिए इसे इंग्लिश, हो सकता है आप इसको पढ़े हो किरचॉफ्स या किरखॉफ्स पढ़े हो, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप हिंदी इंग्लिश दोनों को देख करके समझ सकते हैं। और ये आवेश के संरक्षण सिद्धांत पर आधारित होता है। तो जाहिर सी बात है कि इसमें किसका प्रथम नियम में संरक्षित होता है, किससे संरक्षित होता है? आवेश से। तो पचपन का ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन। पचपन का ऑप्शन क्या हो जाएगा? B option. अब आइए छप्पन। छप्पन में क्या कह रहा है, आर त्रिज्या वाले वृत्तीय वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर आई धारा बहने के कारण चुंबकीय बल क्षेत्र, चुंबकीय बल क्षेत्र, चुंबकीय बल क्षेत्र कह रहा है कितना होता है? तो ये होता है mu naught N I, mu naught N I by two R. लेकिन कब? जब फेरों की संख्या एन हो। लेकिन यहाँ पर ये तो नहीं बोला गया है, इसमें एन कहीं है ही नहीं, मतलब ये एक ही फेर के लिए बात हो रहा है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा mu naught I by two R. तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? राइट ऑप्शन हो जाएगा ये ए ऑप्शन, छप्पन का ऑप्शन ए। अब आते हैं संतावन में। संतावन में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन सही है? तो निम्नलिखित में कौन सही है, देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये होता है छत्तीस सौ एक किलो वाट आवर, कितना होता है? तो छत्तीस सौ किलो जूल होता है, छत्तीस सौ किलो जूल। अब बताइए छत्तीस सौ किलो जूल है तो यहाँ पर लिख सकते हैं छत्तीस सौ आ किलो माने कितना, दस के पावर तीन, दस के पावर तीन कह सकते हैं। अब हम अगर लिखे यहाँ से कि three decimal six zero zero, तो दस के पावर मुझे कितना लिखना पड़ेगा, तीन लिखना पड़ेगा। क्यों लिखना पड़ेगा तीन? क्योंकि यहाँ पर तीन अंक के पहले दशमलव दे दिए हैं, दे दिए है ना, गुणे दस के पावर तीन पहले से है। अब दशमलव के बाद ये दो जीरो है और उस दो जीरो के बाद कुछ भी नहीं है, तो उस दो जीरो का कोई महत्व नहीं होता है। तो हो कितना जाएगा, तीन दशमलव छः गुणे दस के पावर छः, दोनों तीन तीन मिला देंगे तो छः हो जाएगा। तो क्या आया, तीन दशमलव छः गुणे दस के पावर छः जूल। तो ऑप्शन कौन सा होगा, यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा संतावन का ई ऑप्शन।
सत्तावन का ऑप्शन ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, अंठावन कर निम्नलिखित में कौन सही है, यानी वन टेस्ला कितना के बराबर है, तो वन टेस्ला वन न्यूटन प्रति एम्पियर प्रति मीटर के बराबर होता है और ऑप्शन हो जाएगा ए। अब आते हैं आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है, तो ये तो याद ही होना चाहिए और ये आपको याद भी होगा। आदर्श वोल्ट मीटर का मान कितना होता है, तो ये होता है अनंत। नेक्स्ट, तो उनसठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा, उनसठ का ऑप्शन हो जाएगा ये डी ऑप्शन। अब कह रहा है कि धारा सुग्राहिता होता है, यानी कि धारा सुग्राहिता बराबर क्या होता है, तो धारा सुग्राहिता बराबर होता है विक्षेप बटा धारा, विक्षेप बटा धारा, और साठ का ऑप्शन हो जाएगा ए। अब ये कह रहा है स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक, तो स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक क्या होता है, तो ये होता है हेनरी, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ये डी ऑप्शन। अब आते हैं बासठ नंबर क्वेश्चन। बासठ में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में प्रत्यावर्ती धारा के लिए कौन सही है, निम्नलिखित में प्रत्यावर्ती धारा के लिए कौन सही है, तो ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, एक होता है आई ए भी बराबर है ना एवरेज, और एक होता है I R M S बराबर, इसमें कंफ्यूजन हो जाएगा। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, देख रहे हैं सब जगह I R M S I R M S I R M S I R M S, तो किसका वैल्यू पूछ रहा है, I R M S का, इसलिए आप थोड़ा ध्यान देंगे। यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा zero point seven zero seven I naught, ठीक है ना। चलिए तो बासठ का ऑप्शन ए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ में, क्या कह रहा है, प्रेरकीय प्रतिघात, प्रेरकीय प्रतिघात यानी जिसमें क्या जुड़ा हो, केवल प्रेरकत्व जुड़ा हो, तो फिर केवल प्रेरकत्व जुड़ा हो तो उसको तुम एक्सएल से सूचित करते हैं, करते हैं ऐसा, लेकिन एक्सएल बराबर होता कितना है, तो ये होता है ओमेगा एल, कितना होता है ओमेगा एल, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ये ऑप्शन हो जाएगा ए। अब आइए यहाँ से, अब यहाँ कह रहा है, क्या कह रहा है, तो यहाँ कह रहा है कि धारितीय प्रतिघात, देख रहे हैं ना क्या कह रहा है, धारितीय प्रतिघात, यानी कि जिसमें केवल क्या जुड़ा हो, संधारित्र जुड़ा हो, सीधारता वाला, तो इसको सूचित करते हैं एक्स सी से, कितना सूचित करते हैं एक्स सी से, और एक्स सी इक्वल टू होता है वन बाई ओमेगा सी, और जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा X C equal to one by omega C. तो चौंसठ का ऑप्शन क्या हो गया था, ई ऑप्शन हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन पैंसठ, पैंसठ में क्या कह रहा है, एल आर परिपथ का प्रतिबाधा, और प्रतिबाधा कैसे सूचित करते हैं हम लोग, जेड से, जेड इक्वल टू होता है रूट अंडर एल आर परिपथ की प्रतिबाधा जेड बराबर R square plus X L का स्क्वायर, है ना, और एक्स एल का वैल्यू क्या हो जाएगा ओमेगा एल, तो यहाँ क्या हो जाएगा ओमेगा एल का स्क्वायर, तो इस तरीके से जो ऑप्शन आ जाएगा वो होगा पैंसठ का सी ऑप्शन।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ। क्वेश्चन नंबर छियासठ क्या कह रहा है, प्रत्यावर्ती परिपथ में 220 वोल्ट का शिखर मान कितना होगा। तो केवल इसमें रूट दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो शिखर मान हो जाता है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये छियासठ का बी ऑप्शन, छियासठ का ऑप्शन बी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ। सड़सठ में क्या कह रहा है, तो धारावाही प्रेरित में चुंबकीय ऊर्जा का मान होता है, ये फॉर्मूला ही है, और ये जो फॉर्मूला होता है ये हो जाएगा हाफ एल आई का स्क्वायर, और ये हो जाएगा ऑप्शन सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ, सिक्सटी एट, ये भी फॉर्मूला ही है। कह चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर कार्यकारी बल होता है, ये भी फॉर्मूला ही है, और ये हो जाएगा अड़सठ का ऑप्शन बी हो जाएगा, vector F equal to I into vector L cross vector B. और ये आते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ, उनहत्तर, सिक्सटी नाइन, ये भी फॉर्मूला ही है। विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति को हम कैसे सूचित करते हैं, पी से, और पी इक्वल टू क्या होता है, वी स्क्वायर बाई आर, ये आप टेंथ क्लास में भी पढ़े थे। तो उनहत्तर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर। सत्तर में क्या कह रहा है, मानव नेत्र की विभेदन क्षमता होती है। ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, यह मिनट में पूछा है, तो मिनट के लिए तो ऑप्शन हो जाएगा ये एक मिनट। हो सकता है कि आपके बोर्ड एग्जाम ये डिग्री में आ जाए, तो डिग्री में होता है वो होता है कितना, zero point one seven degree. Degree में पूछेगा तो ये ऑप्शन, लेकिन अगर आपसे मिनट में पूछता है तो आपका ऑप्शन हो जाएगा वन मिनट। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स कि आपको इस वीडियो में जो एक से लेकर के सत्तर क्वेश्चन बताया गया, आपको समझाया गया, वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक तो करना ही है, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना फीडबैक अवश्य दें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। ठीक है, साथ ही साथ इस चैनल पर अगर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी अवश्य प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपका पढ़ाई बहुत अच्छे से चलता रहे। फिलहाल इस वीडियो को देखिए और नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। Thank you so much for watching this video.